तो वेलकम स्टूडेंट्स, आप सभी के अपने चैनल SKM study पर फिर स्वागत है। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए होने वाली है। यहाँ पर देखिए मेरे प्यारे बच्चों, हम बात क्या करेंगे अच्छी तरीके से आपको बताएंगे। और यहाँ पर देखिए कक्षा बारह सब्जेक्ट Chemistry की बात करने वाले हैं, जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके लिए हो सकता है। यहाँ यह वीडियो अगर आप कक्षा बारह की तैयारी कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकती है। इसमें देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की बात करें जो 95% चांस है आपके एग्जाम में आने के लिए, ठीक है। यहाँ पे देखिए कक्षा बारह सब्जेक्ट Chemistry की बात करेंगे और यहाँ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की बात करेंगे और इसकी Pdf भी आपको मिल जाए। कहाँ मिलेगी? SKM study Telegram channel और SKM study classes dot com website पर भी इसकी सारी नोट्स आपको मिल जाएंगी। तो मेरे प्यारे बच्चों वहाँ पर भी जाकर आप सारी नोट्स को डाउनलोड कर लीजिएगा और अच्छी तरीके से पढ़ाई कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए हम जो प्रश्न है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, जो एग्जाम में बहुत बार आए हुए हैं, उन्हीं प्रश्नों को लिया गया है। और ऐसे प्रश्न है जो आपके 2022 में, 2022 में आए हुए प्रश्न हैं और यही प्रश्न आपके 2023 में भी पूछे जाने की संभावनाएं ज़्यादा है, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन देखिए आपके लिए क्या है कि स्वर्ण संख्या या स्वर्णांक की परिभाषा दीजिए। किसकी? स्वर्ण संख्या या स्वर्णांक की परिभाषा दीजिए। तो क्या होगा स्वर्ण संख्या और स्वर्णांक की परिभाषा देना है हमें, ठीक है। तो रक्षी कोलायड की शक्ति को, किसको? रक्षी कोलायड की शक्ति को स्वर्ण संख्या से व्यक्त किया जाता है। किसको? जो रक्षी कोलायड होते हैं हमारे, क्या होते हैं? रक्षी कोलायड की जो शक्ति होती है, शक्ति को क्या कहते हैं हम? स्वर्ण संख्या से व्यक्त करते हैं या व्यक्त किया जाता है। स्वर्ण संख्या की परिभाषा निम्न प्रकार से दी जाती है। किस प्रकार से? निम्न प्रकार से। जैसे आप नीचे देख रहे हैं ना, कुछ परिभाषा इसकी हम बताएंगे जिसको आपको समझना होगा अच्छी तरीके से, तभी आपको समझ पाएंगे, ठीक है। यहाँ पर देखिए किसी द्रव स्नेही कोलायड की स्वर्ण संख्या, क्या कर रहा है? किसी द्रव स्नेही कोलायड की स्वर्ण संख्या उसका मिलीग्राम में वह भार है जो गोल्ड सॉल के 10 एम एल में उपस्थित होने पर 10% एन ए सी एल के विलयन में एक एम एल को डालने पर, एक एम एल को डालने पर सॉल के लाल रंग से, अब देखिए इसी, इसमें अच्छी तरीके से आपको हम समझाएंगे और आपको बताने का भी प्रयास करेंगे। इससे इसमें क्या कर रहा है कि द्रव स्नेही कोलायड की जो स्वर्ण संख्या होती है, ठीक है, यानी जो द्रव स्नेही कोलायड की स्वर्ण संख्या उसका मिलीग्राम में वह भार है, यानी मिलीग्राम में वह भार होता है जो गोल्ड सॉल के, किसके? गोल्ड सॉल के 10 एम एल में, किसके? 10 एम एल में उपस्थित होने पर, क्या होने पर? उपस्थित होने पर 10% एन ए सी एल विलयन के, किसके? 10% एन ए सी एल विलयन के एक एम एल को डालने पर, कितने, किसको? एक एम एल को डालने पर कहने का मतलब कि 10 एम एल उपस्थित होने पर, यानी कि गोल्ड सॉल के 10 एम एल को उपस्थित होने पर 10 परसेंट एन के, यानी 10 परसेंट एन के एक एम एल को डालने पर सॉल के लाल रंग से नीले रंग में परिवर्तित होने को रोकने के लिए क्या है, पर्याप्त है, ठीक है। तो ये अच्छी तरीके से आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आगे आपको बताते हैं। यहाँ पर देखिए, स्वर्ण संख्या रक्षी साल की शक्ति व्यक्त करने का प्रतीक है। किसका? रक्षी साल की जो प्रतीक है, यानी शक्ति है, उसको व्यक्त करने का प्रतीक है। स्वर्ण संख्या जितनी अधिक होगी, सॉल की स्कंदन शक्ति उतनी ही कम होगी। यानी जो स्वर्ण संख्या अगर जितनी अधिक आप रखेंगे, उसकी जो सॉल की स्कंदन शक्ति है, जो स्कंदन शक्ति है, उतनी ही कम होगी। कम स्वर्ण संख्या होने पर सॉल की स्कंदन शक्ति अधिक होगी। यदि स्वर्ण संख्या को हम कम रखेंगे तो सॉल की जो स्कंदन शक्ति है वो क्या होगी, अधिक होगी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट ये भी है और बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है। देखिए क्या है कि आप मेथिल एल्कोहल को, किसको, मेथिल एल्कोहल को एथिल एल्कोहल में विभेद कैसे करेंगे, केवल एक रासायनिक परीक्षण तथा अभिक्रिया का समीकरण दीजिए, ठीक है। आप कैसे इसमें अंतर करेंगे, इसमें आपको एक रासायनिक अभिक्रिया को भी देना है, ठीक है, और अच्छी तरीके से समझाना भी है, ठीक है। यहाँ पर देखिए मेथिल एल्कोहल और एथिल एल्कोहल में, किसमें, मेथिल एल्कोहल और एथिल एल्कोहल में विभेद यानी कि अंतर जो है आयोडोफॉर्म परीक्षण द्वारा दिया जा सकता है। किसके द्वारा? आयोडोफॉर्म परीक्षण द्वारा दिया जा सकता है, ठीक है, किया जा सकता है। अब देखिए एथिल एल्कोहल को, किसको, एथिल एल्कोहल को जब आयोडीन तथा जलीय सोडियम हाइड्रोक्साइड, क्या, जब यानी कि जो एथिल एल्कोहल है, एथिल एल्कोहल को जब आयोडीन तथा किसके, आयोडीन तथा जलीय सोडियम हाइड्रोक्साइड या जलीय सोडियम कार्बोनेट विलयन के साथ गर्म करते हैं तो पीला क्रिस्टलीय ठोस आयोडोफॉर्म बनता है। क्या बनता है? पीला क्रिस्टलीय ठोस आयोडोफॉर्म बनता है। चलिए इसको कुल रासायनिक समीकरण का परीक्षण भी कर लेते हैं एक तरीके से। यहाँ पर आप देख रहे हैं सी एस थ्री क्या बन रहा है, C S three, C S three, C S three C S two O H, क्या C S three C S two O H plus four I two, क्या है C S three C S two O H plus four I two plus six N A O H, ठीक है। क्रिया करे क्या बनाएगा, C H I three plus five N A I बनाएगा। यहाँ पे देखिए जो हमारा ये क्या है, एथिल एल्कोहल है, C S three C S two O H हमारा क्या है, एथिल एल्कोहल है। अब इस एथिल एल्कोहल को किसके साथ, आयोडीन के साथ और plus six N A O H के साथ जब क्रिया कराएंगे सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ तो बनाएगा क्या, आयोडोफार्म बनाएगा और सोडियम आयोडाइड बनाएगा। क्या बनाएगा? सोडियम आयोडाइड बनाएगा plus H C double O N A sodium formate बनाएगा plus five H two O बनाएगा। तो ये अच्छी तरीके से आपको समझ में आ रहा होगा और सारी चीज़ें यहाँ पर क्लियर हो रही होंगी। चलिए यहाँ पर देखिए, मेथिल अल्कोहल आयोडोफार्म परीक्षण नहीं देता। जो मेथिल अल्कोहल है वह आयोडोफार्म परीक्षण नहीं देगा। यहाँ कौन देगा? सिर्फ एथिल अल्कोहल देता है। ठीक है, चलिए आगे आपको बताते हैं। आगे देखिए, सेटजैफ नियम को समझाइए, उदाहरण दीजिए। किसको? सेटजैफ नियम को समझाना है आपको, उसका उदाहरण भी देना है। ठीक है, चलिए देखते हैं सेटजैफ नियम क्या है, इसको थोड़ा अच्छी तरीके से समझते हैं और अच्छी तरीके से आपको बताने का प्रयास करते हैं। मोनोहाइड्रिक एल्कोहल को, किसको? मोनोहाइड्रिक एल्कोहल को सांद्र H two S O four के साथ, किसके साथ? सांद्र H two S O four के साथ 160 से 170 डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म करने पर एल्कोहल का OH तथा अल्फा हाइड्रोजन परमाणु मिलकर H2O के अणु के रूप में निकल जाते हैं तथा एथिलीन बनती है। ठीक है, एक बार इसको और समझ लीजिए आप लोग। देखिए, मोनोहाइड्रिक एल्कोहल को, किसको? मोनोहाइड्रिक एल्कोहल को सांद्र H two S O four के साथ 160 से 70 डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म करने पर क्या बनता है? एल्कोहल का OH तथा अल्फा हाइड्रोजन परमाणु मिलकर H2O के अणु के रूप में निकल जाते हैं तथा एथिलीन बनती है। ठीक है, यहाँ पर आप देख रहे हैं, जैसे आप देख रहे हैं C H C H three C H O H या C H two O H, ये हमारा क्या है? आ, इसको कहते हैं मोनोहाइड्रिक एल्कोहल कहते हैं। और इसको देखिए H two S O four की उपस्थिति में क्या करेगा? ये उपस्थिति में क्रिया करेगा और इसमें ताप कितना रखते हैं? 160 से 170 डिग्री सेंटीग्रेड तक रखते हैं। तो बनेगा क्या हमारा? एथिलीन बनेगा, यानी C H two double bond C H two और प्लस एच टू ओ जल बनेगा। ध्यान दीजिएगा यहाँ पर अच्छी तरीके से आपको समझ में आ रहा होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, मेथिल एल्कोहल से डाई मेथिल ईथर कैसे प्राप्त करेंगे? मेथिल एल्कोहल से क्या प्राप्त करेंगे? डाई मेथिल ईथर कैसे प्राप्त करेंगे? तो एल्कोहल की अधिकता में, किसकी? एल्कोहल की अधिकता में 140 डिग्री सेंटीग्रेड पर डाई मेथिल ईथर बनता है। क्या बनता है? डाई मेथिल ईथर बनता है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? C H three O H plus H two S O four, इसे क्या कहते हैं? मेथिल एल्कोहल कहते हैं। क्या कहते हैं? मेथिल एल्कोहल कहते हैं। और ये हमारा क्या है? सांद्र H two S O four है। क्या है? सांद्र H two S O four है। इसकी सहायता जब क्रिया कराएंगे तो क्या बनेगा? C H three H S O four methyl hydrogen sulphate बनेगा प्लस एच टू ओ जल बनेगा। उसके बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं C H three H S O four plus H H O C S three, ये मेथिल हाइड्रोजन सल्फेट के साथ क्रिया करेगा और किसके साथ? मेथिल हाइड्रो मेथिल अल्कोहल के साथ क्रिया करेगा और साठ डिग्री सेंटीग्रेड पर तो बनाएगा क्या? C S three O C S three di methyl ether plus H two S O four बनाएगा। ठीक है, तो ये अच्छी तरीके से आपको समझ में आया। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित अभिक्रियाओं में यौगिक ए तथा बी को पहचानिए एवं संबंधित संतुलित रासायनिक समीकरण लिखिए, ठीक है। यहाँ पे आप देख रहे हैं C S three C O N H two P two O five की उपस्थिति में जब क्रिया गर्म करेंगे तो यहाँ पे ए बनेगा। पुनः जब नवजात हाइड्रोजन के साथ क्रिया कराएंगे तो क्या बनेगा, बी बनेगा S C N plus H C L की उपस्थिति में। तो देखिए यहाँ पर C S three C O N N H two क्या है हमारा, एसिटेमाइड है। ये पी टू ओ फाइव की उपस्थिति में जब गर्म करेंगे तो क्या बनाएगा हमारा, C S three C N methyl cyanide बनाएगा और एच टू ओ बनेगा। ये हमारा पूरा क्या है, ए है, ठीक है। उसके बाद पुनः इसको किसके साथ क्रिया करेंगे, C S three C N methyl cyanide की क्रिया कराएंगे नवजात हाइड्रोजन के साथ और S C N plus H two S C L के साथ क्रिया कराएंगे तो क्या बनेगा, C S three C H two N H two बनेगा, जिसे आप एथिल एमीन कहते हैं। तो I hope आपको सारे प्रश्न अच्छी तरीके से समझ में आ गए होंगे मेरे प्यारे बच्चों। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बता दीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।